हेलो दोस्तों, मैं रविंद्र चोपड़ा आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल कार इलेक्ट्रॉनिक बाज़ार में। आज मैं कुछ कस्टमर मुझसे बार बार कैमरे की वायरिंग के बारे में पूछ रहे हैं, तो मैंने कहा चलो एक वीडियो ही बना लेते हैं। तो कैमरे की जो वायरिंग है उसकी वीडियो मैं आज आपको शो करूंगा। कैमरा किस तरीके से वर्क करता है, उसकी वायरिंग का आखिरकार डायग्राम होता क्या है, किस तरीके से वायरिंग की जाती है सिस्टम के साथ, तो वो वायरिंग मैं आपको यहाँ पर समझाऊँगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलें। ठीक है, आपकी कार में नाइन इंच का स्क्रीन लगा हुआ है, हो सकता है बाद में आपको प्रॉब्लम आ जाए, कैमरा वर्क कर रहा हो, उसके बाद आपको कैमरे की वायर में कोई दिक्कत हो या वायर हट जाए, तो आपको क्या करना है। बार बार इलेक्ट्रीशियन के पास जाना भी खर्चे का काम होता है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ वायरिंग दिखाऊंगा जो कि हमें कैमरे के साथ मिलती है। तो आप देखेंगे कि मेरे पास यहाँ पर वायरिंग है, ठीक है। ये कैमरा है, इस तरीके से कैमरा होता है और कैमरे के साथ इस तरीके के दो पॉइंट लगे होते हैं, ठीक है। ये एक पॉइंट होता है वीडियो को, जो वीडियो इसके थ्रू बन रही है उस वीडियो को आउटपुट के थ्रू देना स्क्रीन में, यानी कि ये कैमरे की आउटपुट केबल हो गई। और ये हो गई पावर, यानी कि कैमरे को जो हमने पावर देनी है उसकी केबल हो गई। इस तरीके से हमें एक केबल मिलती है। उसके बाद हमें मिलती है ये केबल, जो कार को दोनों तरफ से एक जैसी ही होती है। इसमें एक रेड वायर निकल रही होती है, एक इस तरीके का केबल होता है और यहाँ पे भी। तो दोनों में से किसी भी साइड आप लगाएं कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इस इसको पीछे रखना चाहें तो इसे पीछे रख सकते हैं, इसे आगे रखना चाहें तो इसे, इसे पीछे रखना चाहें तो पीछे रख सकते हैं, कैमरे वाली साइड, इसे सिस्टम वाली साइड, तो उसका कोई इशू नहीं होता, ठीक है। तो ये एक तो ये मिलता है कैमरा, एक ये मिलती है वायर, और इसके साथ एक मिलता है इस तरीके की पावर केबल, ठीक है। मैं आपको भी खोल के दिखाता हूँ। आप देखेंगे इस तरीके की एक पावर केबल मिलती है जो कि हमारे कैमरे की रेड वाले पॉइंट से जुड़ जाती है, ठीक है। रेड वाले पॉइंट से जुड़ जाती है, इस तरीके से इसके अंदर इसको डाल दिया जाता है। तो ये हो गया। अब हमें इन वायर के थ्रू ही अपने सिस्टम में कैमरे को चालू करना है और कुछ हमें वायरिंग नहीं देखनी है अगर हम कैमरे से रिलेटेड काम कर रहे हैं। और सिस्टम में एक वायर होती है रिवर्स की, अगर किसी वायर पे रिवर्स का स्टिकर लगा है तो बेस्ट है, आप उससे कनेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो फिर आपको ढूंढनी कैसे है वो भी मैं बता दूंगा, ज़रा ध्यान से देखिएगा सर। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले इस वायर को लेना है पूरी गाड़ी में बिछा लेनी है, नीचे से ऊपर तक, जहाँ तक सिस्टम है और जहाँ तक कैमरा जाना है। इसका एक पॉइंट हमने कैमरे की तरफ रखा, आप देखेंगे यहाँ पर मैंने कैमरे से इसको जोड़ दिया, ठीक है। और ये पॉइंट जो है इसमें हमने पावर देनी है, तो वही यहाँ पर मैंने किया हुआ है। आप देखेंगे ये मेरा कैमरा है और यहाँ पर मैंने एक पॉइंट इससे जोड़ा हुआ है और दूसरा पॉइंट मैं पावर केबल इसके साथ जोड़ रहा हूँ। अब आपने देखा कि मैंने इसको यहाँ से कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। इसका एक पॉइंट जो था वो हमने कैमरे से कनेक्ट कर दिया, पीछे जो हमारा पीछे का पार्ट है वो कैमरे से कनेक्ट कर दिया और एक पॉइंट को हमने पावर केबल दे दी इस तरीके से, ठीक है। अब ये जो केबल हमारी निकल रही है, ये केबल ध्यान रखिएगा जो कै-, कैमरे के साथ जुड़ रही है वो केबल हमारी बैक लाइट, यानी कि जब हम रिवर्स गियर डालेंगे तो क्या होता है, हमारी पीछे की लाइट जलती है, बैक लाइट। तो जो लाइट जलती है ना, उसके अंदर जो पावर की केबल है ना, प्लस पॉइंट वाली, उसको इसके साथ हमने जोड़ देना है रेड वायर को, समझिएगा। उस वायर को हमने इससे जोड़ देना है। जब हम गियर डालते हैं बैक तो पीछे की लाइट जलती है, उस लाइट की केबल के साथ हमने इसको जोड़ देना है। हमारा यहाँ तक का काम ख़त्म हो गया। और ये जो है ये हमें बैटरी में एक ग्राउंड की वायर होगी और एक होगी हमारी पावर की बैटरी की, हम डायरेक्ट देंगे। बस ये वायर हमें कैमरे के उसके साथ जोड़नी है। अभी समझ, अभी मैं आपको सिर्फ, क्योंकि कैमरे में भी अगर हम बैक गियर डालते हैं तो बैटरी को भी 12 वोल्ट की लाइट मिलती है तो ही जलता है, नॉर्मल सी बात है। लेकिन उसको एक सिग्नल मिलने पर मिलता है करंट, तो वो सिग्नल ये उसके थ्रू पहुंचाएगा, ना कि इसके थ्रू वाली वायर पहुंचाएगी। ये वायर जो जुड़ेगी वो उसको सिग्नल पहुंचाएगी। अब आप बात समझ गए होंगे मेरे हिसाब से। तो मैंने यहाँ पर इसलिए जोड़ दी ये दोनों वायरें कि एक तो इसकी भी जोड़ दी, इसकी भी जोड़ दी, क्योंकि मिलना तो मेनली 12 वोल्ट का करंट है और मैं आपको चलाने के लिए दिखा रहा हूँ सिर्फ। हो सकता था मैं इसको अलग से 12 वोल्ट से जोड़ लेता और इसको टच करता, जैसे आप गियर डालेंगे और फिर करंट मिलेगा फिर वो चल जाएगा, तो काम तो वही होना है। मेनली तो इसको 12 वोल्ट का करंट ही मिलना है जो कि हमें इसके थ्रू मिल जाएगा। जहाँ तक मुझे अब लगता है कि आपको समझ आ गई होगी कि हाँ भाई, ये वायर जो है एक तो बैक लाइट से जो जोड़नी है वो है, और एक इसकी पावर की, इसकी पावर की केबल है। मेनली तो दोनों को 12 वोल्ट जाना होता है, ठीक है, इसलिए मैं आपको अब क्या है, अब हमारे पास बची है वो वायर जो सिस्टम की तरफ जा रही है, तो उसे कैसे देखना है हम भी दिखाता हूँ सर मैं आपको।
यहाँ से मैं सिस्टम को नीचे की तरफ लेटा रहा हूँ। आप देखेंगे कि इसके साथ एक वायर यहाँ पे मिलती है, हमने उससे इसको जोड़ दिया, ठीक है। इसके साथ इस तरीके का पॉइंट निकलता है आरसी केबल, आरसी केबल से आरसी केबल को जोड़ देना और उसके साथ जो रेड वायर जा रही है उसको रिवर्स वायर के साथ जोड़ देना है। अगर ये रिवर्स वायर आपको स्टिकर के थ्रू ना पता चले तो आप सिस्टम में देख सकते हैं किस पॉइंट पर है। अगर आप देखेंगे ऊपर से पहले ब्लैक है, फिर रेड है, फिर ये वाली वायर है, यानी कि ऊपर से तीसरे नंबर की वायर जो है वह रिवर्स वायर है। यहाँ से आप इसको जोड़ के सिग्नल दे सकते हैं एंड्रॉयड डिवाइस में, तीसरे नंबर की ऊपर से वायर। अगर कोई कस्टमर ये कह रहा है यार किसी में रिवर्स लिखा ही नहीं है, किससे जोड़ें, तो आप यहाँ से देख लीजिएगा पीछे सिस्टम के पहली ब्लैक है, दूसरी रेड है ऊपर वाले पॉइंट में, और तीसरी जो है आपकी ये वाली वायर गुलाबी से कलर की, ये आपकी वायर हो गई रिवर्स वायर, ठीक है। सिस्टम में ऊपर वाली साइड, नीचे वाली साइड नहीं, नीचे साइड जो है वह ऑरेंज है, येलो वाली लाइन में नहीं, ब्लैक वाली लाइन में तीसरी वायर, ये आपकी रिवर्स वायर से जुड़ जाएगी। अब देखिए क्या होता है, हमने सारी वायरिंग कनेक्शन इसके अंदर कर दी है सिस्टम के अंदर। अब जैसे गाड़ी चल रही है, आपने म्यूज़िक चला रखा है, म्यूज़िक चल रहा है आपकी गाड़ी में। अब थोड़ी देर में आप एक रिवर्स गियर मारते हैं, क्योंकि देखिए ग्राउंड जो होता है ना वो कहीं ना कहीं से सिस्टम को मिल जाता है। आप देखेंगे कि ग्राउंड मिल जाएगा, ग्राउंड आरसी के थ्रू भी मिल जाएगा, यहाँ से भी आरसी के थ्रू भी ग्राउंड मिल जाएगा सिस्टम से। और यही चीज़ है मैं आपको दिखा रहा हूँ कि अभी आप समझदार अगर थोड़ा सी भी जानकारी रखते हैं तो आपको पता चल जाएगा यार ग्राउंड मिल जाएगा। तो अब क्या होता है, मान लीजिए मैं गाड़ी चला रहा हूँ और गाड़ी चला रहा हूँ और मुझे अब रिवर्स करना है। रिवर्स करना है तो क्या होगा कि हमारी जो पीछे की बैक लाइट वाली जो रिवर्स, रिवर्स हम गियर डालते हैं तो पीछे की लाइट जलती है, तो लाइट जलती है तो उसको कनेक्शन जाता है, कनेक्शन जाता है तो क्या होता है उसके अंदर करंट जाता है। मान लीजिए ये लगी अब रिवर्स गियर, कैमरा ऑन, आप देखेंगे कैमरा ऑन हो गया है, ठीक है, ये कैमरा ऑन हो गया है। अगर मैं इसको यहाँ छोड़ दूँ, अगर ये हिले ना, अब मान लीजिए फिर आपने गाड़ी का सीधा हिस्सा कर लिया, फर्स्ट गियर पे आ गए, आप फिर से एक रिवर्स गियर मारी, फिर से कैमरा चालू हो गया, ठीक है, फिर से रिवर्स गियर मारी, सही है। मैं कैमरे का थोड़ा सा व्यू अच्छा कर लूँ ताकि कुछ नज़र आए आपको भी, ठीक है। तो यहाँ पर फिर गाड़ी थोड़ी आगे लेके गया, फिर से मैंने रिवर्स गियर की, क्या हुआ, फिर लाइट के थ्रू मेरे कैमरे को करंट मिला और फिर कैमरा मेरा चालू हो गया।
ठीक है, अब ये कैमरा चालू हो गया, आप देख सकते हैं। तो यही काम होता है कैमरे की वायरिंग में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर सिस्टम की ज़रूरत हो तो प्लीज़ मुझसे कांटेक्ट करें मेरे दिए हुए नंबरों पर। Thank you दोस्तों।